इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to create the project report for the PMEGP loan. जी हाँ, तो कुछ दिनों पहले मैंने वीडियो बनाया था जिसके अंदर मैंने आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप जो है कैसे आपको PMEGP loan के लिए अप्लाई करना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया था। अब देखिए, अप्लाई करते टाइम ना आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट की भी रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि प्रोजेक्ट रिपोर्ट के बिना भाई आपको किसी भी बैंक से लोन नहीं मिलता है। तो इस वीडियो में जानेंगे कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट आखिर होती क्या है, बनती कैसे है, कब इसके ऊपर सीए का अटेस्टेशन वगैरह चाहिए होता है, प्लस स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट अगर आपको क्रिएट करनी है तो आप कैसे कर सकते हो। साथ में बताना चाहूंगा, अगर आप एक प्रोफेशनल एक्सपर्ट के थ्रू यहाँ पे प्रोजेक्ट रिपोर्ट क्रिएट कराना चाहते हैं बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर, तो मैंने एक फॉर्म की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, जहां से आप हमारी सर्विस अवेल कर सकते हैं। और इसके साथ में अगर आप प्रीमियम फॉर्मेट्स भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसकी सपोर्टेड लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। बात करते हैं कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट होती क्या है। तो देखिए, ये एक सिंपली तरह से एक डिटेल्ड डॉक्यूमेंट होता है जो कि आपका नेचर ऑफ the business बताता है, प्लस आपके जितने भी बिजनेस के एक्सपेक्ट होते हैं, जैसे आपका सेल हो गया, आपको कितने अमाउंट का लोन चाहिए, उसका आप कहाँ पे यूज करने वाले हो, कितना वर्किंग कैपिटल लगेगा, ये सब कुछ आपको उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंदर जानने को मिल जाता है। अब देखिए, अगर मैं आपको सैंपल दिखाना चाहूँ कि कितने टाइप की प्रोजेक्ट रिपोर्ट होती है, तो बहुत सारे टाइप्स की होती है। एक जैसे सीए में डेटा बेस्ड होती है, उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर पूरी डिटेल्स यहाँ पे भरी पड़ी होती है, बैलेंस शीट होती है, कितना प्रॉफिट्स कमाएगी, प्रोजेक्टेड यहाँ पे सेल्स वगैरह कितनी हो गई, ये सब कुछ उसके अंदर मेंशन होता है। तो ऐसी अगर आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट भाई बनवानी होती है तो डेफिनेटली आपको एक प्रोफेशनल एक्सपर्ट की हेल्प लगने ही वाली है। लेकिन अगर भाई मैं बात करूँ एक छोटे बिजनेस की जहां पे आपको कोई ज्यादा लोन की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उस केस में जो है आप सिंपली तरीके से इस टाइप की जो एक सिंपल सी यहाँ पे जो है अपने लिए प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी क्रिएट करवा सकते हो। देखिए, अगर मैं PMEGP loans की बात करूँ तो उन्होंने खुद की ऑफिशियल Website के ऊपर ही एटलीस्ट यहाँ पे हजार से भी ज्यादा जो है प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स यहाँ पे अपलोड कर रखी है। ये लिंक मैं आपको डायरेक्टली जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पे बेस्ट तरीका क्या है, मान लीजिए आपको अगरबत्ती का बिजनेस चालू करना है, तो जैसे आप सर्च करोगे आपको उस पर्टिकुलर सेगमेंट की यहाँ पे प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिल जानी है। जैसे आप व्यू बटन के ऊपर क्लिक करोगे एक पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगी। अब बस यहाँ पे करना ये होगा कि आपको यहाँ पे सारे फिगर्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे एडिट जो है खुद करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वेरियस वेरियस टाइप की आपको जो है यहाँ पे प्रोजेक्ट रिपोर्ट देखने को मिल जाएगी, जिस भी टाइप का आपका बिजनेस है। इसके साथ में यहाँ पे मैं आपको कुछ प्रीमियम प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी यहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूँ, जहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से जो है केवल सात से आठ पेजों के अंदर आप अपनी खुद की भी जो है यहाँ पे प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो है क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए बताता हूँ कि अब आपको अपनी खुद की अगर प्रोजेक्ट रिपोर्ट यहाँ पे बनानी है तो आप खुद से यहाँ पे कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए अगर आप मोबाइल से इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपके फ़ोन के अंदर एटलीस्ट जो है एक्सेल यूटिलिटी यहाँ पे होनी चाहिए। आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वगैरह हो गया या फिर गूगल शीट को यहाँ पे डाउनलोड वगैरह कर सकते हैं। तो भाई आप जैसे यहाँ पे इस फाइल को बेसिकली ओपन करेंगे तो इस टाइप की आपको फाइल खुलती है। नीचे यहाँ पे तीन चीजें दी गई है। फर्स्ट है आपका इंस्ट्रक्शन, सेकंड है आपका इंसर्ट डेटा हेयर और थर्ड है यहाँ पे प्रिंट प्रोजेक्ट रिपोर्ट। तो सबसे पहले यहाँ पे जो इंसर्ट डेटा हेयर लिखा हुआ है वहां पे आपको डेटा फिलअप करना पड़ेगा। जैसे एग्जांपल के लिए मान लीजिए आप PMEGP loan के अंदर अप्लाई कर रहे हैं, तो जब आप अप्लाई कर रहे होते हैं तब आपको चूज करना पड़ता है कि आप डीआईसी के अंदर अप्लाई कर रहे हैं या फिर केवीआईसी के अंदर अप्लाई कर रहे हैं। तो जो भी आप अप्लाई कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको चूज करना है।
यहाँ पे आपका सभी तरीके से नेम हो गया, यहाँ पे आपका फादर का या स्पाउस का नेम हो गया। और अच्छी बात क्या है, यहाँ पे आप जो भी डेटा फिलअप करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रिंट जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है उसके अंदर डेटा ऑटोमेटिकली फैच होता जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना मेल और फीमेल चूज करना है, आपको अपना यहाँ पे एड्रेस वगैरह डालना है, अपना पिन कोड हो गया, अपना ईमेल आईडी, अपना स्टेट वगैरह, ये चीज़ें आपको फिलअप करनी है। और यही चीज़ें आप देख सकते हैं प्रिंट के अंदर भी ऑटोमेटिकली फैच होती जाएगी। उसके बाद में भाई यहाँ पे क्वालिफिकेशन हो गया, तो आप ग्रेजुएट है, एट पास है, क्योंकि आप लोगों को पता होगा PMEGP loan जो है एटलीस्ट एट पास तो यहाँ पे होना ही चाहिए, ये क्राइटेरिया होता है। फिर अगर आपके पास में कोई टेक्निकल डिग्री वगैरह है तो वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद में आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, general, S T, S T, S C हो गया, एस टी हो गया, ओ बी सी वगैरह हो गया, एक्स सर्विसमैन हो गया, तो जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे पूछेगा मैन्युफैक्चरिंग या, या फिर सर्विस। तो देखिए अगर आपका मैन्युफैक्चरिंग का या रिटेल का बिजनेस है उसके लिए लोन अगर आप उठाना चाहते हैं तो आपको हमेशा मैन्युफैक्चरिंग वाली कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। लेकिन अगर आपका मान लीजिए कोई सर्विस टाइप वाला बिजनेस है, मान लीजिए कोई आ, आप जो कोई जो है ई मित्र का कोई सेंटर वगैरह खोल रहे हैं, कोई कंप्यूटर सेंटर वगैरह हो गया, या किसी भी टाइप का जो है सर्विस बेस्ड बिजनेस हो गया, तो उस केस में आपको सर्विस यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद में भाई यहाँ पे आता है नेम ऑफ the project, यानी कि आपकी फर्म का क्या नाम है। तो देखिए अगर आपकी प्रोप्राइटरशिप फर्म है, आपने अभी तक रजिस्टर नहीं कराई है, जस्ट बिजनेस को, बिजनेस को आप शुरुआत वगैरह कर रहे हैं, तो आप अपने मनपसंद का कोई भी नाम वगैरह यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है प्रोप्राइटरशिप फर्म के अंदर। और लेट सपोज अगर ऐसा कुछ भी नहीं है तो आप अपना इंडिविजुअल नेम वगैरह भी यहाँ पे रख सकते हो। लीगल स्टेटस में यहाँ पे आपका इंडिविजुअल हो जाएगा, अगर आपकी कोऑपरेटिव सोसाइटी वगैरह ऐसा कुछ है तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर भाई यहाँ पे आती है लैंड। जी हाँ, तो देखिए अगर आप एक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस चला रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है अगर आप फैक्ट्री वगैरह सेटअप करने वाले हैं तो उसके लिए लैंड वगैरह चाहिए होगी, और ऑब्वियसली बात है उसके लिए आप यहाँ पे लोन वगैरह के लिए अप्लाई कर रहे होंगे। तो देखिए वो लैंड यहाँ पे कितनी है तो आपको स्क्वायर फीट के अंदर यहाँ पे डालनी पड़ती है, तो वो यहाँ पे आपको इंसर्ट करनी है। फिर नीचे आप देखेंगे बिल्डिंग की डिटेल्स है, तो जो भी आपका कमर्शियल प्लॉट है या फिर लेट सपोज बिल्डिंग वगैरह है उसका कितना एरिया है और पर रेट क्या है, मतलब स्क्वायर फीट का रेट वगैरह क्या है और कितना टोटल अमाउंट होगा, ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो आपको सिर्फ एरिया डालना है, उसका रेट डालना है। फिर लेट सपोज अगर आप मान लीजिए मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस डाल रहे हैं या सर्विस बेस्ड बिजनेस भी डाल रहे हैं तो उसके अंदर क्या क्या मशीन लगने वाली है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ कंप्यूटर्स की तो मान लीजिए कौन से ब्रांड का लैपटॉप वगैरह है, आ, कितनी क्वांटिटी इसके अंदर चाहिए होगा, ये चीज़ें आपको डालनी पड़ती है। अब इसके अंदर जैसे मान लीजिए मैं एक ब्यूटी पार्लर का एग्जाम्पल दूँ तो देख सकते हैं हम लोगों ने एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाई थी। तो अगर मैं मशीनरी की बात करूँ तो जैसे आप देख सकते हो उसके अंदर मसाज चेयर लगती है, सलून चेयर होता है, पेडिक्योर चेयर होती है, पोर्टेबल मसाज बेड हो गया, वन सीटर रिक्लाइनर हो गया। तो जैसे जैसे जो जो मशीन आपको चाहिए होती है तो आपको ये पहले से भाई पता होना चाहिए कि कितनी यूनिट्स मेरे को लगने वाली है बिजनेस को सेटअप करने के लिए और मार्केट के अंदर उसका रेट वगैरह क्या चल रहा है, उसका एक तरह से प्रोजेक्शन यहाँ पे कॉस्ट वगैरह कितना आने वाला है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको इस शीट के अंदर यहाँ पे मेंशन करनी होती है। इसके अलावा भाई अगर आपको बिजनेस को सेटअप करने से पहले कोई प्रीलिमिनरी या प्री ऑपरेटिव कॉस्ट वगैरह आती है जो कि वर्किंग कैपिटल का ही पार्ट होता है बेसिकली, तो वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं।
इसके अलावा अगर आपका कोई फर्नीचर या फिक्सचर की जो कॉस्ट आने वाली है उसका भी कॉस्ट आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, जिससे आप देख सकते हैं आपका यहाँ पे वर्किंग कैपिटल का अमाउंट ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैलकुलेट होके आ जाएगा। इसके अलावा भाई अगर मैं बात करूँ यहाँ पे मीन ऑफ फाइनेंसिंग का, तो यहाँ पे आपको रेशियो चेंज करने की जरूरत नहीं है, आपको खुद से अपना कॉन्ट्रीब्यूशन टेन परसेंट लगाना पड़ता है। बैंक फाइनेंस जो है नाइन्टी परसेंट करता है और PMEGP के अंदर एटलीस्ट आपको ट्वेंटी फाइव की गवर्नमेंट सब्सिडी वगैरह यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इसके बाद में भाई यहाँ पे आपको अपनी सेल्स की डिटेल्स डालनी पड़ेगी। तो देखो अगर नया बिजनेस शुरू कर रहे हो तो ऑब्वियसली बात है अभी राइट now sales नहीं होगी, लेकिन देखिए आपकी जो भी प्रोजेक्टेड सेल्स होगी और जो भी आपका प्रोडक्ट होगा उसका रेट क्या होगा पर यूनिट और कितनी क्वांटिटी आप बेच सकते हो, मतलब प्रोजेक्टेड जितनी भी आप बेच सकते हो वो चीज़ें आपको इंसर्ट करनी पड़ती है। जैसे मान लो एग्जाम्पल के लिए मैं एक जो है अपना एक टैक्स कंसल्टेंसी का मैं बिजनेस खोलने वाला हूँ, ठीक है, तो मैं यहाँ पे जीएसटी रिटर्न फाइलिंग की सर्विस देने वाला हूँ, ठीक है। अब एक फाइलिंग की जो है मैं चार्ज जो है पाँच सौ रुपये करने वाला हूँ और मेरा पूरे साल भर के अंदर कितनी क्वांटिटी मतलब कितना मेरा सेल वगैरह हो जाएगा। तो मान लीजिए मैं पूरे साल भर के अंदर अगर पचास यहाँ पे मैं फिलअप करता हूँ तो पच्चीस हज़ार रुपये तक की मेरी जीएसटी रिटर्न फाइलिंग सर्विस से मेरी सेल हो जाएगी। तो इस तरह से अगर आपका मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है तो जो भी आपके प्रोडक्ट्स है उसके रेट डालिए, उसके यूनिट्स डालिए, उसकी क्वांटिटी डालिए। अगर सर्विस का भी बिजनेस है तो जो आप सर्विस देने वाले हैं वो चीज़ें आपको इस तरह से एंटर करनी है। इसके अलावा भाई नेक्स्ट कॉलम आपका रॉ मटेरियल का होगा। तो देखिए ऊपर जो आप सेल्स देने वाले हैं उसी को फुलफिल करने के लिए अगर आप एक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है तो ऑब्वियसली बात है आपको रॉ मटेरियल चाहिए होगा। तो भाई जो भी रॉ मटेरियल है उसका पर्टिकुलर्स के अंदर आप नाम डाल सकते हैं, कितना यूनिट लगेगा, प्लस उसका रेट वगैरह क्या चल रहा है और कितनी यूनिट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी। फिर भाई आता है आपका वेजेस। तो देखिए अगर आप एक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस चला रहे हैं या let's suppose service based business भी चला रहे हैं तो काम करने के लिए अगर आपने बंदे वगैरह रखे हुए, जितने वर्कर्स वगैरह रखे हुए, वो आपको यहाँ पे डिटेल्स फिलअप करनी पड़ेगी कि कितने मेल वर्कर्स हैं, प्लस उनका वेजेस यहाँ पे पर मंथ वगैरह क्या है, कितना आप एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे जनरेट वगैरह कर रहे हैं, तो ये चीज़ें आपको एंटर करनी पड़ती है। इसके अलावा भाई वेजेस के अलावा अगर आपने फुल टाइम यहाँ पे सैलरी बेसिस पे यहाँ पे वर्कर्स वगैरह रखे हुए तो वो भी कितने नंबर ऑफ the staffs है, कितना उनका वेजेस है यहाँ पे बारह महीने का, ये चीज़ें यहाँ पे आपको फिलअप करनी पड़ेगी। फिर नीचे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपका वर्किंग कैपिटल का एस्टीमेट आएगा। अगर आप एक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस चला रहे हैं तो उसके अंदर आपका रॉ मटेरियल होता है, स्टॉक इन प्रोसेस होता है, फिनिश गुड्स होता है, तो उसके जो आपको नंबर ऑफ the जो डेट्स होंगे वर्किंग कैपिटल के वो आपको यहाँ पे इंसर्ट करने होंगे। गाइस नीचे देखेंगे तो सारे यहाँ पे खर्चे दिए जाते हैं, जैसे रिपेयर और मेंटेनेंस में आपका कितना खर्चा आएगा, पावर एंड फ्यूल का हो गया, अदर ओवरहेड एक्सपेंसेस हो गया, टेलीफोन इंटरनेट के चार्जेस वगैरह हो गए, स्टेशनरी और पोस्टेज के एक्सपेंसेस हो गए, एडवर्टीजमेंट का एक्सपेंसेस हो गया, या कोई भी अदर मिसलेनियस एक्सपेंडिचर वगैरह। तो ये चीज़ें जब आप इंसर्ट करेंगे तो ये सारे फिगर्स अपने आप ही आ जाएंगे। इसके बाद भाई यहाँ पे आता है रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे पता चलेगा, तो जब आप PMEGP के लोन के लिए अप्लाई करते हो, जब फाइनल स्क्रीन के ऊपर जाते हैं तो ऑटोमेटिकली आपको कई सारे बैंक से ऑफर दिखने लग जाता है कि इतना परसेंटेज आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट लगने वाला है, तो उसके according approx rate of interest यहाँ पे आप इंसर्ट कर सकते हो। फिर भाई अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा इंट्रोडक्शन। जी हाँ, तो ये इंट्रोडक्शन भाई कमाल का होना चाहिए। तो ये इंट्रोडक्शन जो है बेसिकली आपके बिजनेस का है कि आप किस टाइप के बिजनेस में जो है एंटर कर रहे हो, वो बिजनेस क्या करता है, किस लोकेशन के ऊपर लोकेटेड है और आप अपना फ्यूचर वगैरह, अपना विजन वगैरह क्या देखते हो।
अबाउट the promoter की बात करूँ तो जो बंदा इस बिजनेस को चला रहा है वो खुद के बारे में मतलब आपको जो एक तरह से इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा कि उसकी क्या एजुकेशन बैकग्राउंड है, उसका पास्ट में एक्सपीरियंस वगैरह क्या रहा है और वो इस बिजनेस को कहाँ पे लेके जाना चाहता है। तो ये चीज़ें आपको एंटर करनी पड़ती है। तो भाई ये चीज़ें यहाँ पे आप जैसे जो है फिलअप वगैरह करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रिंट प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंदर सारे फिगर्स वगैरह सब कुछ अपने आप यहाँ पे आ जाएगा। मतलब जो भी आप डेटा इंसर्ट करेंगे प्रिंट प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंदर सारी चीज़ें आ जाती है। उसके बाद में कुछ नहीं करना, आप चाहे तो यहाँ पे उसको प्रिंट करवा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से आपकी एक पीडीएफ फाइल यहाँ पे जनरेट होके आ जाएगी। इसी तरह से गाइस मान लीजिए अगर आपको जो यहाँ पे वर्ड बेस्ड फॉर्मेट के अंदर एडिटिंग करनी है तो वो टेम्पलेट्स भी यहाँ पे मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पे भी सेम कहानी है, बेसिकली वर्ड बेस्ड टेम्पलेट्स के अंदर भी यहाँ पे भी आपको name, address of the units वगैरह हो गया, आ, किस टाइप का जो है प्रोजेक्ट है आपका, प्रोजेक्ट की कॉस्ट क्या है, एनुअल सेल्स क्या है। तो जो चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे एक्सेल शीट के अंदर डिस्कस की ऑलमोस्ट वही सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाती है। आपने चाहे तो गाइस अगर आप रेफरेंस लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको जो है बिजनेस वाइज भी जो है काफ़ी सारी जो है प्रोजेक्ट रिपोर्ट यहाँ पे एक्सप्लोर करने को मिल जाएगी, जहाँ पे ऑलरेडी सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी होती है। तो उसको भी आप थोड़ा सा कॉपी पेस्ट वगैरह करके यहाँ पे आप अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो एक प्रोफेशनली तरीके से क्रिएट कर सकते हो। और भाई इसके अलावा PMEGP की वेबसाइट के ऊपर भी ना फ्री ऑफ the cost बहुत सारे यहाँ पे प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स दी गई है, जिनको भी आप रीड करके अपने बिजनेस के नेचर ऑफ अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे जो भी चीज़ें होती है उसको यहाँ पे जो आप रेफरेंस तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो guys hope you like this video. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं, और अगर आप एक प्रोफेशनल सर्विस लेना चाहते हैं अपने प्रोजेक्ट रिपोर्ट के रिगार्डिंग तो link in the description box, और जितने भी सपोर्टेड लिंक है सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। Thank you guys, thank you very much.